स्वागत आपका एक वार फिर से टार्गेट टीचेंग एक्जाम इटूप चैनल पे तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बीपियसी पीयाटी 3.0 अभी तक जो है आप लोग के मन में बहुत डाउट होगा कि जो है इतने मार्क हैं तो मेरा रिजल्ट होग या नहीं होगा तो आज इस वीडियो को देखने के बाद यह सारा कंफ्यूजन आप लोग का दूर होगा और आप लोग को जो है आज के बासे कोई कट आप देखने की जोड़त नहीं पड़ेगी और आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं प्रूफ के तो चलिए मैं आपको अब दिखाता हूं तो जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग को पता है जितने भी लोगों ने जो है PRT TRE 2.0 का एक्जाम दिया है उन सभी लोग को पता है कि इसमें जो है आपको दो परकार के जो है चंजाती कल्यार विवाग का जो है उभरती देखने को मिला था तो इसके लिए आप लोग को अलग से सुल्क नहीं देना पड़ा था दोनों फार्म जो है वो एक ही में फिलप हो गया था और एक्जाम भी जो है वो एक ही था बस इसका मेरिट जो है अलग-अलग बन गया था इसमें जो है आप लोग को टोटल 262 जल दिये गये थे तो इसके डाटा के अनुसार अब मैं आपको दिखाने वाला हूं कि 77 नंबर तक कितनी रैंग थी पी आटी में और देखिए क्योंकि इसमें अलग से कोई सुल्क नहीं लगा था तो जितने लोगों ने भी जो है सिछ अब नहीं लिया था भी पी असी ने और कंडिडेट की संख्या भी लगबग एक लाग के संथिंग थी तो अब आईए मैं आप लोग को दिखाता हूं तो जैसा कि दोस्तों आप लोग यहाँ पर दे सकते हैं इसमें जो है 250 सीट पर जो है रिजल दिया गया था इसमें यूवर का जो कटाप था 91 था यूवर फिमेल का 87 था और यहाँ पर आप लोग देखें EWS फिमेल यहाँ पर कितना गया था कटाप 77 गया था तो इस वीडियो में इसी डाटा के अनुसार मैं आप लोग को दिखाने वाला हूं कि 77 नंबर तक क्या रैंग थी TRE 2.0 में तो आईए देखते हैं तो सबसे पहले आप लोग को यह समझना होगा कि मेरिट सिरियल नंबर क्या है तो यहाँ पर जैसे आप लोग देख सकते हैं यह EWS मेल का रिजल्ट है इसमें जो मेरिट सिरियल नंबर है यहाँ पर आप लोग देखें कि मोहित कुमार सिंग इनका मेरिट सिरियल नंबर है 83 यानि अगर एक लाख लोग एक्जाम दिये होंगे तो इसमें जो है मुहित कुमार सिंग इनका मेरिट सिरियल नंबर था 83 यानि ये जो है इनकी रैंक को बता रहा है मेरिट सिरियल नंबर ये इनकी रैंक को बता रहा है कि एक लाख में जो है इनकी रेंग कितनी थी अब आईए बात करते हैं हम लोग कि 77 नंबर तक जो है कितना रेंग था तो दिखिए आप लोग यहाँ पर दे सकते हैं यह जो रिजल्ट है इतना केवल इतना जो है यह EWS फीमेल का रिजल्ट BPSC ने दिया है केवल जो है छे लोगों का इसमें रिजल्ट है और इसमें आप लोग यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर अध्या आर्या यहाँ पर जो है इनका मेरे सिरियल नंबर में यानि इनकी जो रैंक है यह है 3322 और EWS फीमेल यह जो कटाप मैंने अभी आप लोग को दिखाया कितना गया था 77 गया था अभी जो है बहुत सारे लोगों के मन में यह डाउट होगा कि इनका जो है यह रैंक जो है सिरियल से क्यों नहीं है तो देखिए रैंक कभी सिरियल से नहीं होता है यह EWS female के total 6 candidate है इनके जो है rank के बीच में आप लोग gap दे सकते हैं तो यह gap इसलिए है क्योंकि इसमें जो है male, female और भी other जितनी केटेग्रिया है उनके जो student है वो रहे होंगे और यह जो केवल result है यह EWS female का result है बले है इनकी rank कितने भी नीचे क्यों ना चली जाए यह चाहे साक नंबर पाए हो या 25 नंबर पाए हो अगर इतने ही केवल candidate है तो यह जो है rank आपको जो है इसमें gap देखने को मिल रहा है इसलिए तो उमीद है आप लोगोंने मेरी बात को अच्छे से समझा होगा तो अब आईए बात करते हैं कि देखिए यहाँ पर जो है आप लोग देख सकते हैं 3322 पर जो rank थी यह कितने नंबर पर rank थी यह 77 नंबर पर rank थी अब बहुत सारे लोग यह कहेंगे कि TRE 2.0 से कोई comparison नहीं है TRE 3.0 से तो मैं आपको बता दूँ कि 95% जो student है वो TRE 2.0 के ही TRE 3.0 में सामिल हुए है और competition लेबल भी लगबख समानी है और जितने भी लोगोंने exam दिया होगा उन लोग को अच्छे से पता है कि जो इस बार का exam का जो paper था वो TRE 2.0 से tough था तो हम लोग तब भी same मानके चलते हैं क्योंकि इसमें 2-3 मेंगे अगर time extra भी मिला है तो इस वज़ा से हम लोग मानके चलते हैं कि competition और जो exam paper अगर same था तब जो है आपका जो है इस बार cutoff क्या रहने वाला है तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं proof के साथ कि 3322 rank तक आते आते 77 नंबर पहुंच गया अगर इसमें हम लोग मान लेते हैं कि अभी और other category के भी 77 नंबर पर 500 अगर student रहे होंगे तो चलिए हम लोग मान लेते हैं कि 77 नंबर तक total 4000 candidate आये थे हैं कि अगर मान लेते हैं हम लोग इसमें अभी 500-600 candidate या 700 candidate और अगर होंगे तब भी आपका जो cutoff 77 तक जा रहा है कितने में तो यह total 4000 seat पे आपका cutoff मार्ण जा रहा है 77 तो अब इतने सारे चीजों को देखने और समझने के बाद अब आप लोग खुद समझ सकते हैं कि क्या इस बार जो है cutoff 77 से उपर जाएगा अगर जो है केवल और केवल 4000 seat पे VPSC रिजल जारी करता है तो किसी भी कीमत पे cutoff 77 से उपर नहीं जाने वाला है बाकी जो है मैंने cutoff का वीडियो अपलोड किया है जिन भी लोगों ने नहीं देखा है तो चलिए मैं एक बार और फिर से आपका सभी category का cutoff पताता हूं और यह जो cutoff रहने वाला है यह 50% registration policy के अनुसार जिसमें कि आपके UR की seat बढ़ेगी तो उसके अनुसार जो है यह cutoff है तो आईए बात करते हैं cutoff की तो दोखिए जो undeserved mail जो undeserved mail का cutoff जा सकता है वो अगर सब चीज़े जो है VPSC ने सही से किया है तो 74 से लेके 77 यह 77 यह last last cutoff है क्योंकि जो है final answer की नहीं आया था तब तो आप लोग मान सकते थे कि हाँ 80 तक जा सकता था cutoff लेकिन जो final answer किया है उसमें 3-4 number लबग 90-95% लोगों के जो ही वो कम हो गये हैं या तो उतने लोगों के नमबर कम हो गये हैं उतने परसंट लोगों के नमबर या तो फिर 5-10% लोग ऐसे हैं जिनके एक नमबर बस एक नमबर जो है वो increase हुए है या तो बिल्कुल भी इंकेज नहीं हुए है या तो एक नंबर इंकेज हुए है और मेक्सिम लोगों के नंबर जो है तीन से चार कम हुए है तो अब जो नया कटाफ होगा उसमें यूर मेल का कटाफ क्या होगा तो वो होगा 74 से लेके 77 77 से उपर फाइनल एंसर की आने से पहले जा सकता था लेकिन जब फाइनल एंसर की आया तो उसके बाद 77 से उपर कटाफ नहीं जाएगा तो यहां पे जो है कटाफ होगा अन्डीजर फिमेल का वो होगा 64 से लेके सरसट ये अंडिजर फिमेल का कटाफ होगा अब बात करते हैं EWS मेल का कटाफ तो EWS मेल का कटाफ क्या होगा तो EWS मेल का जो कटाफ होगा वो होगा सरसट से लेके 70 अब बात करते हैं EWS फिमेल का तो EWS फिमेल का कटाफ जाएगा आपका 60 से लेके 62 बाकी जो है आपको ये जितना कटा बता जा रहा है बहुत एनाल्सिस करने के बात बताया जा रहा है तो आप लोग विश्वास कर सकते हैं कि जिनके भी इतने नंबर है उनके जो है काफी अच्छे चांसे सेलेक्शन के अब बात करते हैं SC male की तो SC male की कटाफ जा सकती है वो जा सकती है 50 से लेके 55 अब SC female की कितनी जाएगी तो ये जा सकती है 45 से लेके 50 बात करते हैं ST की कटाफ की तो ST की जो कटाफ जा सकती है वो जा सकती है 50 से लेके 55 क्यूंकि Itís एक एस्ती में है, बहुत ज़र्धे आपको अंतर देखने को नहीं मिलेगा लगपक सैनी कटाफ जाता है और हD female की जा सकती है आपको 45 से लेके 50 EBC की कटाफ क्या होसकती है? तो एवी सी की कटाफ होसकती है, 64 से लेके 60 EBC female की तो ये हो सकती है 55-40 के लगबग में अब बात करते हैं 20.00 मेल की कटाफ तो BC देखिए यूर मेल का जो कटाफ होता है उससे अगर कम किसी का नजदीक कटाफ जाता है तो वो जाता है 20.00 का तो BC का जो कटाफ लगबग जा सकता है वो जा सकता है 68 से लेके 72 तर तक कि को बीसी फीमेल का कटाफ जा सकता है अठावन से लेके बासत को देखिए दोस्तों आपको जो है सारी कटेग्री की जो है कटाफ बता दी गई है अर रफ एग गई लगा हो तो कमेंड़ जरूर करें कि कितना हद तक कटाफ जो है कटाफ सही है